पच्चीस तीस हज़ार ड्रोन ही इस टाइम पे सिर्फ इंडिया में है जो रजिस्टर्ड है। तो अगर आप लोग ड्रोन्स के साथ ओवरसीज़ में ट्रैवल कर रहे हैं, ब्लॉगिंग वगैरह करते हैं, तो इस बात का ज़रूर ख्याल रखिए कि आप लोगों ने रिसेंटली बहुत सारे आर्टिकल्स पढ़े होंगे कि इंडियन गवर्नमेंट ने जो है किसी भी तरह के ड्रोन्स के इंपोर्ट पे बैन लगा दिया है। नौ फरवरी दो हज़ार बाईस को ये नोटिफिकेशन आया है और इमीडिएट इफेक्ट से ये नोटिफिकेशन लागू कर दिया गया है कि अब से कोई भी किसी भी तरह का कोई भी ड्रोन आप इंपोर्ट नहीं कर सकते, फिर चाहे वो कंज्यूमर ड्रोन हो, चाहे कमर्शियल ड्रोन हो, चाहे किसी भी तरह का एग्रीटेक में यूज़ होने वाला ड्रोन हो। इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि क्या आप लोग अब आगे जाके drone import कर सकते हैं, DJI का क्या होने वाला है। सबसे बड़ा जो ड्रोन मैन्युफैक्चरर है पूरे वर्ल्ड में वो DJI है। वर्ल्ड का 72% का जो 72% कंज्यूमर ड्रोन है वो DJI के द्वारा बनाया जाता है। तो DJI को इससे बहुत बड़ा झटका लगने वाला है इस नोटिफिकेशन से। तो इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि गवर्नमेंट की क्या नोटिफिकेशन है और इस रूल के अंडर कौन लोग हैं जो अभी भी ड्रोन को इंपोर्ट कर सकते हैं या क्या चीज़ ड्रोन के मामले में इंपोर्ट कर सकते हैं, क्योंकि हाँ कुछ एक्सेप्शन इस रूल में, इस नोटिफिकेशन में दिए गए हैं कि कुछ लोग अभी भी ड्रोन्स को इंपोर्ट कर सकते हैं। सारी चीज़ें डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को अभी से लाइक कर दीजिए, चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि इस चैनल पे मैं इस तरह के इंपोर्ट एक्सपोर्ट रिलेटेड वीडियोस लाता रहता हूँ। देखिए, सबसे पहले बैन की बात करते हैं। ये बैन जो आया है नौ फरवरी दो हज़ार बाईस को आया है, डी जी एफ टी के द्वारा लागू किया गया है और इमीडिएट इफेक्ट से फोर्स में है, यानी उस बुधवार के बाद से कोई भी किसी भी तरह का drone import नहीं कर सकता। इससे पहले क्या होता था, drone import करने के लिए स्पेशल परमिशन चाहिए होती थी। कुछ एक ड्रोन्स थे जो कि 250 ग्राम्स का, आपने सुना होगा माइक्रो मिनी, कुछ ड्रोन की कैटेगरीज होती हैं, तो 250 ग्राम्स का जो ड्रोन था उसको आप इंपोर्ट कर सकते थे। उसके अलावा वैसे भी drone import करना बहुत कॉम्प्लेक्स प्रोसेस था, उसके लिए DGFT से स्पेशल परमिशन चाहिए थी। वो हम नहीं बात करेंगे क्योंकि वो जब अब पास्ट की बातें हो चुकी हैं। नए नए में क्या चल रहा है इस टाइम पे, DGFT ने नोटिफिकेशन ले आया है कि उसके अंतर्गत आप कोई भी किसी भी तरह का ड्रोन अब इंडिया में इंपोर्ट नहीं हो सकता। और इससे सबसे ज़्यादा इफेक्टेड हुआ है चाइना का शेंजन बेस्ड DJI। जो DJI आपने देखा ही होगा, जो भी इंडिया में मोस्टली ड्रोन उड़ते हैं या यूट्यूब अगर आप देखते हैं तो यूट्यूब में जो फिल्म मेकर दूसरे यूट्यूबर्स ड्रोन यूज़ करते हैं और ज़्यादातर DJI होते हैं, DJI one, DJI Mavic Mini, Mavic Mini two, Mavic Mini Pro और पता नहीं कितने सारे आते हैं। तो DJI को सबसे बड़ा झटका लगने वाला है क्योंकि पूरे वर्ल्ड का जो 72% कंज्यूमर मार्केट है वो DJI ने कब्जा रखा था अब तक। अब इंडिया के हाथ से उनका ये जो मार्केट है, इंडिया का जो ह्यूज मार्केट है वो कहीं ना कहीं उनके हाथ से निकलने वाला है। तो अब हो सकता है कि वो लोग इंडिया में अपना मैन्युफैक्चरिंग स्टार्ट करें, क्योंकि मैन्युफैक्चरर्स को लेके इस पॉलिसी के अंदर थोड़ी सी छूट दी गई है। तो देखिए, सबसे पहले बात करते हैं नोटिफिकेशन में लिखा क्या है। नोटिफिकेशन में इस टाइम पे लिखा यह है कि आप किसी भी तरह का कोई भी drone import नहीं कर सकते, फिर चाहे वो कंप्लीट बिल्ड यूनिट में हो, CBU में हो, कंप्लीट नॉकडाउन यानी CKD या SKD semi knockdown, किसी भी कंडीशन में कोई भी ड्रोन आप इस टाइम पे इंपोर्ट नहीं कर सकते। इस मार्केट के बारे में बात करें तो रिसेंटली आप लोगों ने देखा होगा कि ड्रोन जो है वो बहुत ज़्यादा फेमस हो चुके हैं, उनका वैरायटी ऑफ जगहों पर यूज़ किया जा रहा है, from delivery to wedding photography to remote areas को सर्वे करने के लिए, डिज़ास्टर मैनेजमेंट के लिए, वैक्सीन्स तक को पहुंचाया गया है इस कोविड के दौरान ड्रोन्स का हेल्प लेते हुए। तो गवर्नमेंट को पता है कि आगे जाके ये ड्रोन मार्केट जो इंडिया की बहुत ज़्यादा ग्रो करने वाली है, अभी इमर्जिंग मार्केट है, तो इसको देखते हुए गवर्नमेंट ने बहुत सही टाइम पे एक सही स्टेप सही स्टेप लिया है और इस ड्रोन का इंपोर्ट जो है उसको कम्प्लीटली बैन कर दिया है इंडिया में। इससे होगा ये कि जो हमारी लोकल मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज हैं उनको थोड़ा सा इंकरेजमेंट मिलेगा कि वो ड्रोन मैन्युफैक्चरिंग भी स्टार्ट करें इंडिया में। बाहर से जो कंपनीज आएंगी वो कहीं ना कहीं अपना असेंबली प्लांट इंडिया में लगाने की कोशिश करेंगी आप, क्योंकि सब कंप्लीट पूरा का पूरा यूनिट तो वो भेज नहीं पाएंगे, तो उनको कहीं ना कहीं इंडिया में असेंबली करनी पड़ेगी। ये आशंका जताई जा रही है कि इंडिया का जो ड्रोन मार्केट है वो फ्रॉम 60 करोड़, जो कि 2020-21 में 60 करोड़ का मार्केट था, वो ग्रो होकर 900 करोड़ का होने वाला है दो हज़ार तेईस चौबीस तक। और ये जो ड्रोन मैन्युफैक्चरिंग मार्केट है ये डायरेक्ट दस हज़ार जॉब्स जनरेट करने वाला है इंडिया में आने वाले टाइम में। तो गवर्नमेंट को पता है कि ये ड्रोन मैन्युफैक्चरिंग जो है बहुत ज़्यादा ग्रो करने वाली है इंडिया में और बिल्कुल सही टाइम पे इसको अभी ब्लॉक किया गया है। देखिए इस रूल में थोड़ी सी एग्जेम्पशन भी दी गई है। एग्जेम्पशन किन लोगों को दी गई है, देखिए इस रूल के अकॉर्डिंग, इस नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग R and D purpose के लिए, मिलिट्री पर्पस के लिए और डिफेंस के लिए ड्रोन्स को अभी भी इंपोर्ट किया जा सकता है। कहीं ना कहीं ड्रोन को बाहर से मंगाया जाएगा, उसको थोड़ा खोल वोल के देखा जाएगा किस तरीके से होता है। बाहर से जब कंपनीज इंडिया में आएंगी, इन्वेस्टमेंट करेंगी, तो लोकल कंपनीज के साथ मिलके वो अपना टेक्नोलॉजी शेयर करेंगी, तो बाहर से ड्रोन एक आधे तो आएंगे ही। तो R and D purpose के लिए, डिफेंस के लिए और सिक्योरिटी पर्पसेस के लिए इस चीज़ को एग्जेम्पशन दी गई है। उस मामले में भी इंपोर्ट करने से पहले आपको प्रॉपर कंप्लाइंस फॉलो करना पड़ेगा और प्रॉपर अप्रूवल लेनी पड़ेगी फ्रॉम DGFT। अगर आप इस मैन्युफैक्चरिंग में घुसना चाह रहे हैं तो प्रॉपर कंप्लाइंस के बाद, प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन के बाद आप फॉर R and D purpose या for manufacturing of further drones, एक आधे ड्रोन, दो चार ड्रोन्स को आप बाहर से इंपोर्ट कर सकते हैं under this notification. Recent years में एक ड्रोन उड़ाने के लिए कुछ रूल्स लाए गए थे, बट 2021 से पहले की बात करूँ तो वो रूल्स भी जो तो काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड थे और लोगों को क्लैरिटी नहीं थी कि किस तरीके से चीज़ें करनी है। उसके अंदर जो सारे प्रोटोकॉल्स दिए गए थे उसको भी फॉलो कर पाना थोड़ा मुश्किल था। तो कई सारे अनरजिस्टर्ड ड्रोन इस टाइम पे इंडिया पे उड़ रहे हैं। पच्चीस तीस हज़ार ड्रोन ही इस टाइम पे सिर्फ इंडिया में है जो रजिस्टर्ड हैं, और उसके अलावा जितने ड्रोन्स हैं वो सारे अनरजिस्टर्ड हैं। अब उसको देखते हुए 2021 में एक लिबरलाइज रूल को लाया गया, जिसके अंदर ड्रोन रजिस्ट्रेशन और ड्रोन उड़ाने का जो प्रोसीजर है उसको बहुत ही ज़्यादा ईजी और बहुत ही ज़्यादा फ्लॉलेस बना दिया गया है। digital sky करके एक प्लेटफॉर्म भी लॉन्च किया गया है, जिसके अंडर जितने भी ड्रोन ओनर्स हैं और जो ड्रोन उड़ाना चाहते हैं उनके लिए अपने ड्रोन को रजिस्टर कर पाना और लीगल तरीके से उड़ा पाना बहुत ज़्यादा ईजी हो गया है। तो गवर्नमेंट को पता है रूल जो हमने लिबरलाइज किया है, जो ईजी बनाया है, इसके बाद बहुत सारे ड्रोन जो हैं वो इंपोर्ट होने वाले हैं, क्योंकि ड्रोन ड्रोन उड़ाना आगे आने वाले टाइम में बहुत ज़्यादा ईजी होने वाला है इंडिया में। तो इसको देखते हुए गवर्नमेंट ने बिल्कुल सही टाइम पे आफ्टर द बजट में भी आपको पता होगा कि हमारी फाइनेंस मिनिस्टर ने ड्रोन शक्ति करके एक, एक स्कीम का मेंशन किया था और साथ में पीएलआई स्कीम पिछले साल से लागू हो ही चुका है ड्रोन मैन्युफैक्चरिंग के ऊपर। इन सारी चीज़ों को मिला के एक ड्रोन मैन्युफैक्चरिंग का एनवायरनमेंट तैयार की तैयार करने की कोशिश की जा रही है इंडिया में, जिसके चलते ये बैन लगाया गया है ताकि जो हमारी लोकल मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ हैं उनको थोड़ा सा इंकरेजमेंट मिले, उनको थोड़ा सा और पुश मिले, क्योंकि जब उनको इंडिया में ड्रोन मिलेंगे ही नहीं और जिनके पास ड्रोन है उनके स्पेयर पार्ट्स उनको मिलेंगे नहीं, तो वो कहीं ना कहीं लोकल कंपनीज़ के ऊपर डिपेंडेंट हो जाएगी for drone and drone procuring और ड्रोन मैन्युफैक्चरिंग के लिए। देखिए, अब ड्रोन सिर्फ बैन करने से इंडिया में ऐसा नहीं है कि ड्रोन मैन्युफैक्चरिंग स्टार्ट हो जाएगी। अब हम देखते हैं थोड़ा सा कि इंडिया में इस टाइम पे कौन कौन है जो ड्रोन मैन्युफैक्चर कर रहे हैं। और आप लोगों को बताऊँ तो ये ड्रोन जो नोटिफिकेशन आया है ड्रोन मैन्युफैक्चर कर ड्रोन बैन करने का, उसके ऊपर जो हमारी जेन टेक्नोलॉजीज है उनकी उनके स्टॉक प्राइसेस पाँच परसेंट ऊपर लॉक हो गए थे जाके। तो बहुत अच्छा इफेक्ट आया है। लोग कह रहे हैं कि बहुत ज़्यादा मैन्युफैक्चरिंग होने वाली है आगे जाके, क्योंकि हमारी कैपेबिलिटी है इस टाइम पे ड्रोन मैन्युफैक्चर करने की। और थोड़ी सी मैं आप लोगों को भी दिखा दूँ कि हाँ, हम लोग इंडिया में इस टाइम पे ड्रोन बना रहे हैं और इसके आर एन डी प्रोसेस में ऑलरेडी हम लोग इन्वॉल्व हैं और काफ़ी जल्दी आप लोग ड्रोन देख सकते हैं मेड इन इंडिया। वो कितने सस्ते होने वाले हैं वो तो आने वाला टाइम बताएगा, बट मैं आप लोगों को जल्दी से दिखा देता हूँ एक दो जो इस टाइम पे इंडियन कंपनीज़ हैं जो ड्रोन मैन्युफैक्चर कर रही है। देखिए, एक तो जेन टेक्नोलॉजीज़ है जो कि डिफेंस आइटम्स और आपके दूसरे डिफेंस आइटम्स और साथ साथ ड्रोन्स भी मैन्युफैक्चर कर रही हैं। इसके अलावा रतन इंडिया एंटरप्राइजेस करके भी एक कंपनी है, बहुत बड़ी कंपनी जो कि बाइक भी बनाती है। रिवोल्ट बाइक जो है वो रतन इंडिया प्राइसेस की तरफ से ही आती है। इन्होंने बाहर की दूसरी कंपनीज में भी बहुत सारा इन्वेस्टमेंट कर रखा है जो कि ड्रोन टेक्नोलॉजीज़ पे काम करती है। इसके अलावा बहुत सारी कंपनीज ने पीछे 2021 में भी अपना इंटरेस्ट दिखाया था इंडिया में अपना फर्म सेटअप करने का। उसमें से एक DJI भी था। DJI भी कह रहा था कि अगर ये रूल्स जो है लिबरलाइज हो जाते हैं, थोड़े से ईजी हो जाते हैं, तो हम लोग भी आगे जाके इंडिया में मैन्युफैक्चरिंग स्टार्ट कर सकते हैं, जो कि मुझे लगता है कि अब वो लोग ज़रूर करेंगे, क्योंकि अब लोग उन लोगों का ड्रोन इंडिया में वैसे तो आने वाला नहीं है, तो वो पक्का मैन्युफैक्चरिंग स्टार्ट करने वाले हैं। इसके अलावा जापान की लार्जेस्ट ड्रोन मैन्युफैक्चरर है ए सी ए सी एस एल, वो भी हमारे दिल्ली बेस्ड ए आर सी वेंचर्स के साथ कोलैबोरेशन करके इंडिया में बहुत जल्दी अपना मैन्युफैक्चरिंग स्टार्ट करने वाली है। तो ये ड्रोन के ऊपर मेरा टेक था कि ड्रोन इस टाइम पे जो है इंडिया में बैन कर दिया गया है, इमीडिएट इफेक्ट है। जो बैन है वो आया है आपका 9 फरवरी 2022 को, और उसके बाद से किसी भी तरह का कोई भी ड्रोन आप इंपोर्ट नहीं कर सकते। अगर आप मैन्युफैक्चरिंग में हैं, आर एन डी में हैं, तो आप प्रॉपर कंप्लाइंस और प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन के बाद, प्रॉपर अप्रूवल के बाद DGFT से drone import कर सकते हैं। इसके अलावा कोई इस टाइम पे किसी भी तरह का कंज्यूमर drone import नहीं कर सकता। हाँ, मैं एक चीज़ और ऐड करना चाहूँगा यहाँ पे, लोग ये ज़रूर पूछेंगे कमेंट में कि अगर हम लोग पर्सनली जाके बाहर से खरीद के लेके आते हैं ड्रोन तो क्या हम लोग ला सकते हैं? हाँ बिल्कुल, आप पर्सनल यूज़ के लिए शायद ला सकते हैं अभी भी, बट इसमें अभी भी क्लैरिटी नहीं रहती है। आपको प्रॉपर वहाँ पे अगर कस्टम से पकड़ लिया जाता है एयरपोर्ट पे तो शायद ड्यूटी वगैरह देके आप लोग लेके आ सकते हैं अगर आपका यूज्ड है। अगर आप पैकेट में करके लेके आएंगे तो बिल्कुल वो आपको नहीं देंगे। इस टाइम पहले क्या होता था, अगर आप कंप्लीट पैकेट में भी लेके आते तो कभी कभार वो लोग ड्यूटी लेके छोड़ देते हैं, बट इस टाइम पे वो नहीं होने वाला। अगर आप पर्सनल यूज़ करते हैं, उसका पैकेट वैकेट नहीं है आपके पास, तो एक बार के लिए आप लोग लेके आ सकते हैं। बट बहुत ज़्यादा चांसेस ये बने हुए हैं इस टाइम पे कि इस टाइम पे वो वाले ड्रोन्स भी इंडिया पे अलाउड नहीं किए जाएंगे। तो अगर आप लोग ड्रोन्स के साथ ओवरसीज़ में ट्रैवल कर रहे हैं, व्लॉगिंग वगैरह करते हैं, तो इस बात का ज़रूर ख्याल रखिए कि drone import जो है वो इस टाइम पे इंडिया में बैन हो गया है, तो पता लगे कि आप इंडिया से बाहर तो लेके चले गए, बट वापस आते टाइम आपका ड्रोन आपको वापस मिले ही ना। तो ये था पूरा वीडियो drone import ban के ऊपर। वीडियो कैसा लगा आप लोग नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइए। नीचे डिस्क्रिप्शन पे आप लोगों को सारी Resources मिल जाएंगी, नए ड्रोन रूल्स मिल जाएंगे, आपको PLI scheme की डिटेल मिल जाएगी। वीडियो को अब तक देखने के लिए बहुत ज़्यादा धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।